Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो जो एक इंपॉर्टेंट चैप्टर हमने भूगोल का देखा है, पांचवा चैप्टर, और वो है प्राथमिक क्रियाओं का यानी Primary Activities का। तो उन चैप्टर्स का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन और वन शॉट रिवीजन करने के बाद हमने कंसेप्ट वीडियोस भी देखे, तो उस पूरे चैप्टर को समझने का प्रयास किया था। आज के इंपॉर्टेंट सेशन में हम लेकर आपके आपके लिए आए हैं NCERT Solutions, यानी जो प्राथमिक क्रियाओं का पूरा चैप्टर है उसके जो एनसीईआरटी क्वेश्चंस हैं जो आपके परीक्षाओं के लिए बेहद जरूरी हैं, उन एनसीईआरटी क्वेश्चंस का आज आंसर हम करने की कोशिश करेंगे। उसका मॉडल आंसर देखेंगे कि क्या हो सकता है और आपकी परीक्षाओं के लिए बेहद जरूरी है। स्टूडेंट्स, आपको पता है कि Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां घर बैठे आप कक्षा 6 से 12 तक की सारी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क कर सकते हैं, यानी बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के आप घर बैठे इजीली आराम से सारे सब्जेक्ट की सारी पढ़ाई निःशुल्क कक्षा 6 से 12 तक की Magnet Brains Hindi के साथ कर सकते हैं। कोई भी एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद आपको पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, फ्री ऑफ कॉस्ट अपनी पढ़ाई करके आप अपने पढ़ाई को और बेहतर बना सकते हैं। तो इसी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के साथ शुरू करते हैं आज का ये महत्वपूर्ण सेशन और देखते हैं NCERT Solutions को। अब देखिए, पहला प्रश्न इसमें दिया गया है कि नीचे दिए गए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। ठीक, तो आपको एमसीक्यूज के तौर पर ये क्वेश्चंस एनसीईआरटी में दिए गए हैं। सबसे पहला है, निम्न में से कौन सा रोपड़ फसल नहीं है। देखिए, रोपड़ फसल का मतलब ये होता है कि जिसको आप बार बार एक जगह से दूसरी जगह लगाते हैं, उसको रोपते हैं। रोपना एक अपने आप में एक प्रोसेस है। ठीक, तो कॉफी, गन्ना, गेहूं, रबड़। गेहूं एक ऐसी फसल है जो आप बीज आपने छींट दिया, उसके पौधे को निकाल के कहीं रोपने की जरूरत नहीं है, वो वहीं पे पूरा पौधा तैयार हो जाता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? गेहूं। Wheat is the correct answer. ठीक है, निम्न देशों में से किस देश में सहकारी कृषि, सहकारी कृषि को क्या बोलते हैं? कोऑपरेटिव फार्मिंग। ठीक है, यहां से आप चीजों को रिवाइज करते भी चलेंगे। कई बार आपको हिंदी में भी कोऑपरेटिव वर्ड दिखाई दे देता है और आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई इस शब्द का मतलब क्या है। तो कोऑपरेटिव फार्मिंग, ठीक है, ये यहां पर आता है, बहुत महत्वपूर्ण है। तो निम्न में से किस देश में सहकारी कृषि का सफल परीक्षण किया गया है? रूस, डेनमार्क, भारत या नीदरलैंड? सही जवाब क्या हो जाएगा? डेनमार्क। यहां पर कोऑपरेटिव कृषि का एक बहुत बेहतर सफल यहां पर परीक्षण किया गया। फूलों की कृषि कहलाती है टूक फार्मिंग, कारखाना कृषि, मिश्रित कृषि या पुष्पोत्पादन। तो फूलों की कृषि को क्या कहते हैं? जाहिर सी बात है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पुष्पोत्पादन। पुष्प का उत्पादन करना फूलों की खेती से संबंधित है। निम्न में से कौन सी कृषि के प्रकार का विकास यूरोपीय औपनिवेशिक समूहों द्वारा किया गया? जो यूरोपीय जो कॉलोनियल गवर्नमेंट्स थी, जो जगह जगह जाकर लोगों को गुलाम बनाती थी, तो इसमें से कौन सी वो कृषि थी, वो कौन सी इसमें कृषि का प्रकार है जिसका डेवलपमेंट इन औपनिवेशिक समूहों द्वारा किया गया? कोलक खोज, अंगूरोत्पादन, मिश्रित खेती या रोपण खेती। देखिए, एक चीज आप इंपॉर्टेंट रूप से समझ लीजिए कि ये मिश्रित खेती का मतलब तो ये हो जाता है कि भाई खेती के साथ साथ पशुपालन भी करना। अंगूरोत्पादन तो मेडिटेरेनियन भूमध्य सागरीय जो खेती उससे संबंधित है। रोपण कृषि यानी कि जो आप लाकर चीजों को रोपते हैं एक जगह से दूसरे जगह, ये जो ट्रांसप्लांटेशन करते हैं, इसको इसकी जो पूरी प्रोसेस है ये औपनिवेशिक द्वारा किया गया। तो रोपण कृषि इसका सही जवाब हो जाएगा।
निम्न प्रदेशों में से किसमें विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि नहीं जाती है? तो अमेरिका एवं कनाडा के पांच प्रेरी क्षेत्र, अर्जेंटीना के पंपास क्षेत्र, यूरोपीय स्टेपी क्षेत्र या अमेजन बेसिन। सही जवाब क्या हो जाएगा? अमेजन बेसिस पर। तो यहां पर विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि नहीं होता है। जाहिर सी बात है वो कौन सा इलाका है, वो आप कह सकते हैं कि भूमध्य रेखा वाला, जो विषुवत रेखा वाला इलाका है, वहां पर घने जंगल है, तो वहां मैदानी रूप से विस्तृत खेती नहीं की जाती है। तो अमेजन बेसिन इसका सही जवाब हो जाएगा। निम्न में से किस प्रकार की कृषि में खट्टे रसदार, इसको बोलते हैं सिट्रस फूड या सिट्रस फ्रूट्स कह सकते हैं, ठीक है, सिट्रस फ्रूट्स। तो कहां ये सिट्रस फ्रूट्स ज्यादा आपको दिखाई देते हैं? बाजारीय सब्जी कृषि, भूमध्य सागरीय कृषि, रोपड़ कृषि या सहकारी कृषि। देखिए भूमध्य सागरीय कृषि को कहते हैं मेडिटेरेनियन फार्मिंग, जो मेडिटेरेनियन सी के आसपास है, मेडिटेरेनियन समुद्र के आसपास है। तो यहीं पर ये खट्टे रसदार फल है और यहीं पर आ, आ, आप जो कह सकते हैं जो दुनिया की अच्छी विस्की या वाइन बनाने वाले पूरे कारखाने हैं वो भी आपको यहाँ दिखाई पड़ेंगे। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? भूमध्य सागरीय कृषि। निम्न कृषि के प्रकारों में से कौन सा प्रकार कर्तन दहन कृषि का प्रकार है? ठीक, स्लैश एंड बर्न भी आपने सुना होगा। विस्तृत जीवन निर्वाह कृषि, आदिकालीन निर्वाहक कृषि, विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि या मिश्रित कृषि। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? आदिकालीन निर्वाहक कृषि। यहां पर क्या होता था कि एक घुमंतु कृषि प्रणाली जैसी चीजें चलती हैं, एक जगह स्थिर होकर कृषि नहीं होती है। थोड़े से जमीन को क्या करते थे, काटते थे वहां के पेड़ पौधे जंगलों को, और वहां कृषि करके कुछ दिन बाद आगे चले जाते थे। कर्तन दहन कृषि, इसको इंपॉर्टेंट रूप से आप ध्यान रखेंगे। निम्न में से कौन सी एकल कृषि नहीं है? डेयरी कृषि, मिश्रित कृषि, रोपड़ कृषि, वाणिज्य अनाज कृषि। अब देखिए एकल कृषि यानी अकेले की जाए। डेयरी कृषि में आपको पता है पशुपालन का अकेले काम होता है। रोपड़ कृषि कोई भी एक अनाज हो सकता है, धान भी हो सकता है। वाणिज्य अनाज कृषि भी कॉमर्शियल कोई फार्मिंग हो सकती है। लेकिन जो मिश्रित कृषि है, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं मिक्स्ड फार्मिंग, मिक्स्ड फार्मिंग, और इसमें क्या होता है, इसमें कृषि और पशुपालन दोनों चीजें पाई जाती हैं। एक तो इसमें फार्मिंग भी होती है और दूसरा इसके साथ साथ क्या होता है, और कोई भी अलग भी काम इसमें किया जा सकता है, पशुपालन, डेयरी, ये सारी चीजें चलती हैं। तो ये क्या होता है, ये एक तरह से डाइवर्सिफिकेशन ऑफ एग्रीकल्चर हो जाता है और जो आय के स्रोत किसानों को बढ़ाने के तरीके हैं उसको इस पर बनाया जाता है। अच्छा, ये कृषि पर आधारित, मान लीजिए आप पशु अगर पालेंगे तो उनको खाने के लिए चारा, ये सारी चीजें कृषि से ही निकाल के ले आते हैं, तो ये एक दूसरे से संबंधित रहती है। मिश्रित खेती इसका सही जवाब हो जाएगा। अब कुछ प्रश्नोत्तर देख लेते हैं जो इसमें दिए हुए एनसीईआरटी में कि निम्न प्रश्नों का तीस शब्दों में उत्तर दीजिए। स्थानांतरित कृषि का भविष्य अच्छा नहीं है, विवेचना कीजिए। ट्रांसफरेबल जो बार बार एक जगह से दूसरे जगह जाते रहते हैं। देखिए स्थानांतरित कृषि में भूमि की उर्वरता समाप्त होते ही उसे छोड़ना पड़ता है या दूसरे भूमि के टुकड़ों को की वनस्पति को काट व जलाकर साफ करना पड़ता है। इससे भूमि और पर्यावरण दोनों को हानि होती है। जाहिर सी बात है कि भूमि की उर्वरता एक तो समाप्त कर दी जाती है, उसमें भविष्य में नए नए अनाज उगाने की संभावनाएं खत्म कर दी जाती हैं। और इसके साथ साथ और दूसरा क्या होता है, दूसरा ये समस्या आ जाती है इसमें कि आ, आप ये कह सकते हैं कि वहां की जो पर्यावरण है उस पर्यावरण को भी भारी क्षति पहुंचती है, वहां का जो इन्वायरमेंट है वो भी बुरी तरह प्रभावित होता है, तो ये भी बिल्कुल ठीक नहीं है। इससे भूमि और पर्यावरण दोनों को हानि होती है। दूसरी ओर जिन क्षेत्रों में कृषि का यह आदिम रूप प्रचलित है वे लोग भी आधुनिक प्रौद्योगिकी से परिचित होने लगे हैं, अतः स्थानांतरी कृषि का भविष्य अच्छा नहीं है। ये एक इंपॉर्टेंट बात है जिसको आप समझ लेंगे। बाजारीय सब्जी कृषि नगरीय क्षेत्रों के समीप ही क्यों होते हैं? अभी बहुत महत्वपूर्ण बात है। जाहिर सी बात है कि आप जब कोई चीज उगाते हैं तो उसके लिए मार्केट देखते हैं, तो जो बाजारीय सब्जी कृषि है वो बाजार या नगर के ही करीब होगी ताकि बिक जाए। बाजारीय सब्जी कृषि जिसमें सब्जी, फल और पुष्प उगाए जाते हैं, उनकी मांग और खपत नगरीय क्षेत्रों में अधिक होती है। ऊंची आय वाले उपभोक्ता नगरीय केंद्रों में रहते हैं जहां इन उत्पादों को अच्छी कीमत मिल जाती है। कृषि के इस रूप में गहन श्रम तथा अधिक पूंजी की आवश्यकता होती है जिसकी भरपाई उच्च आय वाले उपभोक्ता ही कर पाते हैं, अतः यह कृषि नगरीय क्षेत्रों के समीप की जाती है। जाहिर सी बात है <clears throat> जो बाजार के लिए सब्जी उगाई जाएगी तो उसके लिए खरीदारों की जरूरत पड़ेगी, तो जो उच्च आय के लोग हैं या जो इनकम जनरेट कमाने वाले लोग हैं वो नगर में रहेंगे और वहां पर वो सब्जियां बिक सकती हैं, इसलिए नगरों के करीब इसको उगाने का प्रयास किया जा सकता है या किया जाता है। ठीक है। विस्तृत पैमाने पर डेयरी कृषि का विकास यातायात के साधन और प्रशीतकों के विकास के बाद ही क्यों संभव हो पाता है? ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। देखिए, एक चीज आप महत्वपूर्ण रूप से ध्यान रखिए, डेयरी उद्योग में गाय, भैंस और दूध का तो काम होगा ही, और आपको पता है दूध और दूध से बने आइटम जो है वो जल्दी खराब होने की उसकी संभावना ज्यादा रहती है। अब अगर अच्छा यातायात का साधन नहीं होगा तो उन चीजों को ट्रांसपोर्टेशन करके दूसरे शहरों से नगरों तक ले जाना, गांव से शहरों तक दूध ले आना, ये जल्दी करना पड़ेगा। तो यातायात के साधन तो इसमें इंपॉर्टेंट होते हैं। डेयरी कृषि में बड़े पैमानों पर दुधारू पशुओं को वैज्ञानिक विधि से पाला जाता है। दूध तथा दुग्ध उत्पाद जल्दी खराब होने वाले होते हैं, जो पेरिसेबल आइटम्स हैं होते हैं, अतः समय पर इन्हें उपभोक्ताओं तक पहुंचाना होता है। अब देखिए, आज तक आजकल तो भारत में किसान रेल है ना, और किसान एरोप्लेन से भी किसानों के प्रोडक्ट्स को ले जाने ले जाने के लिए सरकार ने पहल की है, या किसान उड़ान योजना। तो ये सारी चीजें क्या है, ताकि समय से और जल्दी मात्रा में चीजों को पहुंचाया जा सके। समय पर इन्हें उपभोक्ताओं तक पहुंचाना होता है, जो विकसित यातायात के साधन प्रति प्रशीतकों का उपयोग करके और पाश्चुरीकरण, पाश्चराइजेशन आपने सुना होगा कि क्या करते हैं हम, बहुत गर्म करके बहुत ठंडा करते हैं ताकि जल्दी वो खराब ना हो। इन सुविधाओं के प्रचलन के बाद ही इसे कृषि का विकास तेजी से हुआ है। प्रशीतक प्रिजर्वेटिव्स भी होते हैं जिससे वो चीजें खराब ना हो। तो ये सवाल एनसीईआरटी का है, बहुत महत्वपूर्ण है। तो कुल मिला के इसका क्रक्स ये निकलेगा कि चीजें जल्दी खराब ना हो, चीजें ड्यूरेबल रह सकें, लंबे समय तक चल सकें। इनके लिए दो तीन चीजें बड़ी जरूरी हैं कि यातायात के साधन बढ़िया होने चाहिए, यातायात के साधनों के साथ साथ और क्या होना चाहिए कि प्रशीतक जो हैं और जो पाश्चुरीकरण का पूरा जो प्रोसेस है वो बनता रहे ताकि ये खराब ना हो और डेयरी कृषि बढ़िया से क्या हो सके, डेवलप हो सके। और ये बहुत ही इमर्जिंग एक तरह से आप कह सकते हैं कि ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। हालांकि ये पुराने काल से चली आ रही है, लेकिन अब इसमें क्या हो रहा है, नई नई मशीन, तकनीक और साइंटिफिक तरीकों से पशुपालन किया जा रहा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये भारत आपको पता है कि मिल्क प्रोडक्शन में टॉप पर है, तो ये बहुत अच्छा इसका संभावना है।
अब अगला प्रश्न है कि निम्न प्रश्नों का डेढ़ सौ शब्दों में उत्तर दीजिए। चलवासी पशुचारण और वाणिज्य पशुधन पालन में अंतर बताइए। देखिए दो चीजें होती हैं, एक होता है कि अपने काम भर के लिए कोई पशु है और उनको आप चरा रहे हैं और उनके साथ जीवन यापन कर रहे हैं। एक होता है कि आपने कॉमर्शियल तरीके से पशुओं को पाला, जैसे मान लीजिए आपने भेड़ पाल लिया और उनके ऊन निकाल के बेच रहे हैं, आपने मधुमक्खी पालन कर लिया, आपने बकरी पालन किया मीट प्रोडक्शन के लिए, तो ये चीजों का अंतर देखना है। देखिए चलवासी पशुचारण और वाणिज्य पशुधन पालन में अंतर क्या है। वाणिज्य यानी कॉमर्शियल आ गया, आप यहां पे फायदा नुकसान देखेंगे। चलवासी पशुचारण एक प्राचीन जीवन निर्वाह का व्यवसाय है। बहुत पुराने समय से ऐसा देखा जाता है कि जो एनिमल जो है, लोगों के पास जानवर हैं और उनको लेकर वो चरवाहों की तरफ जा रहे हैं जहां घास मिलता है और उनके साथ घूमते रहते हैं। इसमें पशुचारक अपने भोजन, वस्त्र, शरण और औजार और यातायात के लिए पशुओं पर निर्भर रहते हैं। ठीक, जैसे पशुओं के खाल से कई बार कपड़ों का और और चमड़े के जूते बनाने का इस्तेमाल किया जाना, उन पर बैठ के एक जगह से दूसरे जगह जाना, उन्हीं को काट के मीट के रूप में खाना, तो भोजन के रूप में, वस्त्र के रूप में, शरण और औजार के रूप में, यातायात के रूप में पशुओं पर निर्भर रहते थे। पशुचारक पानी और चारागाहों की खोज में मैदानी भागों तथा पर्वतीय क्षेत्रों में लंबी दूरियां तय करते थे। ये इंपॉर्टेंट ध्यान रख लीजिए, इनको पेस्ट्रोलिस्ट की भी कष्ट में रखा जाता है, यानी अपने पशुओं को खिलाने के लिए अच्छी घास कहाँ मिलेगी, ज्यादा पानी कहाँ मिलेगा, इसकी तलाश में दूर दूर तक घूमते रहते थे। ये पशुचारण आज भी आप देखते होंगे <clears throat> कई सारे शहरों के बीच में दिख जाते हैं कई बार कि ऊंट लेकर बड़े संख्या में लोग जा रहे हैं या भेड़ लेके जा रहे हैं, तो इसी कैटेगरी में आज भी दिखाई देते हैं। भिन्न भिन्न क्षेत्रों में कई प्रकार के पशु पाले जाते हैं जो वहां की जलवायु और प्राकृतिक वातावरण के अनुकूल उपयोगी होते हैं। पशुचारक ऋतुओं के ऋतुओं के अनुसार अपने पशुओं के साथ ऋतु प्रवास करते हैं। भारत में गुज्जर, बकरवाल, गद्दी एवं भूटिया लोगों के समूह ग्रीष्मकाल में मैदानी क्षेत्रों से पर्वतीय क्षेत्रों की ओर तथा शीत ऋतु में पर्वतीय क्षेत्रों से मैदानी भागों की ओर जाते हैं। इसी प्रकार टुंडा प्रदेश, जो बहुत ठंडे प्रदेश हैं, वो मरुस्थलों में भी ऋतु प्रवास होता है। <clears throat> सॉरी, चलवासी पशुचारकों की संख्या धीरे धीरे कम हो रही है। ये लोग दूसरे व्यवसायों की ओर आकर्षित हो रहे हैं। जाहिर सी बात है, ये बहुत पुरानी परंपरा रही है। अब लोग दूसरे तरह के व्यवसाय करना चाह रहे हैं और पशुचारण में कम इंटरेस्टेड है। पहले व्यवसायों व्यवसाय अलग अलग व्यवसायों का इतना विभिन्नीकरण नहीं था, अब नए नए तरह के व्यवसाय आ रहे हैं तो लोग उसमें भी काम करना शुरू कर रहे हैं। वाणिज्य पशुधन पालन की अगर बात करें, चलवासी पशुचारण की अपेक्षा वाणिज्य पशुधन पालन अधिक व्यवस्थित और पूंजी प्रधान है। यह पश्चिमी संस्कृति से प्रभावित है। वाणिज्य पशुधन पालन के फार्म स्थायी होते हैं। ये फार्म विस्तृत क्षेत्र में फैले होते हैं तथा संपूर्ण क्षेत्र को छोटी छोटी इकाइयों में विभाजित कर दिया जाता है। इसमें चराई नियंत्रित होती है। ठीक, देखिए क्या होता है इसमें, चलवासी पशुचारण की अपेक्षा वाणिज्य पशुधन में क्या होता है, अधिक व्यवस्थित होते हैं, यानी ऐसा नहीं कि वो कहीं भी घूम रहे हैं, बहुत सेटल्ड होते हैं और उनका एक एक काम करने का तरीका होता है और एक पूंजी प्रधान है। इसमें कई तरह की मशीनें लगाई जाएंगी, गाय भैंसों के बैठने की जगह, उसमें उनका दूध निकालने के लिए अलग मशीन, अलग अलग सेक्टर में दूध को रखना, उसको पॉस्चराइज करना, सब व्यवस्थित रहेगा। इनके फार्म बनाए जाते हैं, यानी ऐसा नहीं कि कहीं भी घूम रहे हैं, बड़े बड़े दस किलोमीटर, पांच किलोमीटर के बड़े बड़े फार्म बनाए जाएंगे और विस्तृत क्षेत्र में होंगे और छोटी छोटी यहाँ इकाइयों में विभाजित कर दिया जाएगा। जैसे यहाँ छोटे पशु रहेंगे या बड़े पशु रहेंगे। वाणिज्य पशुधन पालन में पशुओं की संख्या भी चारागाह की क्षमता के अनुसार रखी जाती है। जितना घास चरने की जगह होगी उतने ही पशु रहेंगे। यह एक विशिष्ट गतिविधि है जिसमें केवल एक ही प्रकार के पशु पाले जाते हैं। पशुओं में भेड़, बकरी, गाय, बैल, घोड़े होते हैं। मतलब अगर आप देखेंगे तो कई बार घोड़े का केवल घोड़ों का अस्तबल होगा, कई बार आप देखेंगे केवल भेड़ों के लिए बनाई जाएगी जगह और वहां पर भेड़ को पाल कर उनसे ऊन निकाला जाएगा। कई जगह केवल गाय भैंस रखे जाते हैं। पशुओं को मांस, खाल यानी उनकी चमड़ी, ऊन को प्राप्त करने के लिए पाला जाता है। यह उत्पाद वैज्ञानिक ढंग से संसाधित और डिब्बा बंद करके विश्व के बाजारों में निर्यात कर दिया जाता है। जैसे मान लीजिए अगर अगर दूध है तो दूध से पनीर बना के, चॉकलेट बना के, अलग अलग तरह के प्रोडक्ट बना के डब्बा में बंद करके, आप देखते हैं आप घर के बगल में अपने आपके दही मिल जाती है डब्बे में, तो ये सब क्या है, डेयरी प्रोडक्ट से ही तो निकल के आ रहा है। इसी तरह मीट भी सप्लाई किया जाता है। पशुधन पालन को वैज्ञानिक आधार पर व्यवस्थित करके इनके प्रजनन, जनांकिक सुधार और बीमारियों को नियंत्रित करके उनके स्वास्थ्य पर जोर दिया जाता है। यानी ये बहुत साइंटिफिक होता है, ऐसा नहीं कि बस ऐसे ही चल रहे हैं। उनके अच्छे स्वास्थ्य के ध्यान रखा जाता है, स्वच्छता के ध्यान रखी जाती है, उनसे जो क्वालिटी निकल रहा है वो बेहतर हो, उसमें कोई समस्या ना हो, उनके हेल्थ पर ध्यान रहे ताकि ज़्यादा प्रोडक्टिव हो, तो इन चीज़ों को ध्यान रखा जाता है। ऐसा नहीं कि कैसे भी बस वो खा रहे हैं और दूध निकाल रहे हैं, ऐसा नहीं है। अब देखिए अगला एक सवाल इसमें आता है कि रोपण कृषि की मुख्य विशेषता बतलाइए और भिन्न भिन्न देशों में उगाई जाने वाली कुछ प्रमुख रोपण फसलों के बारे में बात करिए। ठीक, अब ध्यान दीजिए रोपण कृषि की मुख्य विशेषताएं क्या है। रोपण कृषि एक फसली कृषि है जिसमें किसी एक फसल के उत्पादन पर ही ध्यान केंद्रित किया जाता है। इस कृषि क्षेत्र का आकार बहुत विस्तृत होता है। इस कृषि में अधिक पूंजी निवेश और उच्च प्रबंध और तकनीकी आधार तथा वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग किया जाता है। ठीक, यानी ये साधारणतः ऐसे नहीं पैदा होती हैं, इनको बहुत ज्यादा साइंटिफिक तरीके से ध्यान रखकर प्रोडक्शन करना पड़ता है या इनका उत्पादन करना पड़ता है। बागान एवं बाजार विकसित यातायात के द्वारा सुचारू रूप से जुड़े होते हैं। जनरली आप समझ रहे हैं प्लांटेशन काम इनको कहते हैं, यानी इनको इनके अलग अलग बागान बनाए जाएंगे, उन जैसे चाय का आप एग्जाम्पल ले सकते हैं। रोपण कृषि सस्ता किंतु कुशल श्रमिकों के आधार पर किया जाता है। ऐसा नहीं कि उसको कोई भी उगा लेगा, उसको उगाने की एक अपनी तकनीक होती है और उस तकनीक का ध्यान रखते हुए कृषि उगाई जाती है। इस कृषि का आरंभ यूरोपीय साम्राज्यवादी देशों ने अपने अधीन उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में चाय, कॉफी, कोको, रबड़, कपास, गन्ना, केला, अनानास की पौधे लगाकर किया था। फ्रांसीसियों ने पश्चिमी अफ्रीका में कॉफी और कोकोआ का पौधा लगाया था। इसमें से काफी चीजें भारत में ही पाई जाएंगी। तो इसमें क्या होता है, ये एक विभिन्न विस्तृत तरीके के फसल है जिसको आप रोपते हैं और जिसमें एक अच्छे कौशल की जरूरत पड़ती है और इसको वाणिज्यिक फसलों में ज्यादा रखा जाता है, यानी कॉमर्शियल प्लांट के तौर पर देखा जाता है। भारत में भी चाय, कॉफी, रबड़, गन्ना, इन सब चीजों का प्रोडक्शन होता है जो औपनिवेशिक या कॉलोनियल पीरियड काल से, काल से चला आता रहा है। भारत के जो जो आसाम दार्जिलिंग वाले इलाके हैं, कर्नाटक के कुछ इलाके हैं जहां कॉफी पाई जाती है, आसाम वगैरह के इलाके में चाय, केरल के आसपास में रबड़, तो इनका एक्सपोर्ट हमेशा से अंग्रेज करते रहे हैं अपने इंग्लैंड के क्षेत्रों में और अच्छे क्वालिटी की चाय और कॉफी लेकर जाते रहते। जो साम्राज्यवादी नीति है ना, जब वो सबको अपने गुलाम बना के रखते थे, वहां की चर्चा की जा रही है।
ब्रिटेन वासियों ने भारत और श्रीलंका में चाय के बाग, मलेशिया में रबड़ के बाग, पश्चिमी द्वीप समूह में गन्ना और केले के बाग विकसित किए। स्पेन स्पेन एवं अमेरिका वासियों ने फिलीपींस में नारियल और गन्ने के बागान लगाए। इंडोनेशिया में गन्ने की कृषि पर डच या हॉलैंड वासियों का एकाधिकार था। तो उस समय की ये स्टोरी बताने का प्रयास किया जा रहा है। ब्राजील में अभी भी कुछ कॉफी के बागान जिन्हें फेजेंडा कहा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन पूछा जाता है, फेजेंडा कॉफी कहाँ है? तो ब्राजील यूरोप वासियों के नियंत्रण में है, किंतु वर्तमान में अधिकतर बागानों का स्वामित्व इन देशों के नागरिकों अथवा सरकार के नियंत्रण में है। ठीक है, तो ये रोपड़ कृषि का अच्छा उदाहरण है। तो ये आपकी एनसीईआरटी के वो प्रश्न थे जिनका उत्तर आपको लिखना आना चाहिए और जो बेहद महत्वपूर्ण है आपके एग्जामिनेशंस के लिए। एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हूबहू एग्जामिनेशंस में देखने के लिए मिलते हैं, तो आप इनको पढ़े बिना, रिवाइज करे बिना एग्जामिनेशन में बिल्कुल नहीं जाएंगे। स्टूडेंट्स, मैग्नेट ब्रेन्स की अपनी वेबसाइट भी है, तो magnet brains डॉट कॉम पर जाकर आप सीबीएसई हिंदी मीडियम सेलेक्ट करके मेरे साथ इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र जैसे महत्वपूर्ण सब्जेक्ट्स को पढ़ सकते हैं। और इसमें आप बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के, कोई पैसा दिए बिना क्रमवार एक एक करके सारी चीजों को देख सकते हैं। क्या क्या आप देख सकते हैं वहां? सीबीएसई और एनसीईआरटी बेस्ड पूरा सिलेबस कवरेज होगा। हर चैप्टर के छोटे छोटे कंसेप्ट वीडियोस बनाकर आपको समझाए जाएंगे। कंप्लीट चैप्टर रिवीजन या वन शॉट रिवीजन भी कराया जाएगा। एमसीक्यूज, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी कराए जाएंगे। तो ये सारे सब्जेक्ट के एक एक करके आप देखिए लेक्चर्स लाइन से दिए रहेंगे, आप यहाँ इजीली पढ़ सकते हैं और आपको यहाँ पर कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। तो क्योंकि आपको पता है कि Magnet Brains hindi कक्षा 6 से 12 तक बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा प्रोवाइड करा रहा है, आपको बस छोटा सा काम करना है कि लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहना है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये वीडियोस पहुंच सकें और सभी लोग अपनी परीक्षाओं को उतना ही आसान बना सकें जितना आप बना रहे हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले कंसेप्ट के साथ। तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। Bye bye, take care.